Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, JavaScript का हम कंप्लीट पढ़ नहीं रहे, JavaScript का इन 100 डेज हम इंटरव्यू क्वेश्चंस या जो प्रोग्रामिंग चैलेंजेस है उसको कवर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी JavaScript तो पढ़ चुके हैं, world best JavaScript course part one, part two and ये जो हमारा ecommerce मेगा website है मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो प्लीज़ इनको जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड मैं ये आशा करता हूँ कि वंस आपने ये देख लिया तो तब आप इसको प्रैक्टिस कीजिए, तब आपको मज़ा आएगा, ठीक है। सो गाइस, बिना किसी देर के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख लीजिए अब हमें क्या करना है, like we need to create a function जिसका नाम है काउंट कैरेक्टर, जो कि दो पैरामीटर ले रहा है, एक string and a character to count. The function should return the number of times the specified character appears in the string. Let's say we have this Mississippi, है ना, we have this word Mississippi. अब इस मिसिसिपी वर्ड में ये जो कैरेक्टर है आई, वो कितने बार रिपीट हो रहा है या कितने बार आ रहा है या आ रही है, जो भी है उसका काउंट हमें चाहिए। जैसे ये आई है, so we can see like here is one two three and then four, so our output will be like four. यहाँ पे आप फोर देख सकते हो। सो ये जो है गाइस, आपको एक फंक्शन ऐसा लिखना है जिसमें हमें दो आर्गूमेंट पास करेंगे, एक तो होगा अपना एक्चुअल वर्ड, दूसरा होगा सिर्फ कैरेक्टर। अब हमें ये चेक करना है कि वो जो भी कैरेक्टर हम पास कर रहे हैं उस पर्टिकुलर वर्ड में वो कितनी बार रिपीट हो रहा है, तो उसका जो टोटल काउंट है उसको हमें यहाँ पे एज एन आउटपुट रिटर्न करना है। दैट्स इट, ठीक है। सो गाइस, यहाँ पे इन्होंने कुछ, टू do कांस्टेंट बट, uh, बताया, दैट इज कि केस सेंसिटिव होना जरूरी है। The function should handle both the lower case and then upper case character and, uh, ठीक है, ये तो आज के कैरेक्टर प्रिंट आप पढ़ लीजिए इसको बेसिकली जो भी है, है ना। या this is it. So guys, बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को आप कीजिए पॉज, तभी आपकी लॉजिक इससे बिल्ड होने वाली है। आप सोचिए कि मैं क्या कर सकता हूँ, कैसे मैं इसको पता लगा सकता हूँ कि ये जो कैरेक्टर है इस वर्ड में कितनी बार रिपीट हो रहा है। गाइस, आप थोड़ा सा अपना जो दिमाग के खर्च कीजिए इस पर, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ऑलराइट, तो, अ, मैं आशा करता हूँ गाइस आपने वीडियो पॉज की एंड आप लाइक आप ट्राई कर चुके हो। अगर नहीं होता it doesn't matter, but at least आपने कुछ ना कुछ तो किया ना, जिससे आपको कुछ ना कुछ आइडिया आया होगा, हिंट आया होगा, ठीक है। तो आप चेकआउट कर लीजिए अब मैं जो करता हूँ, है ना। अगेन इसके करने के बहुत सारे तरीके होंगे, लेकिन मैं कोई एक तरीका कर रहा हूँ। तो it's a const count character, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे चल देता हूँ एस टी आर, ठीक है, चलेगा। स्ट्रिंग या वर्ड्स लिख सकते थे, यहाँ पे वर्ड्स लिख देते क्योंकि एक ही वर्ड है ना। ऑल राइट, ठीक है। अब सबसे पहले, ओ सॉरी, एक और चीज़ करना पड़ेगा, वर्ड एंड देन कैरेक्टर, क्योंकि दो दो है। अब हमें एक चीज़ करना है, दैट इज़ ये जो वर्ड है हमें वो लोअर केस या अपर केस को हमें हैंडल करना है, राइट। तो हम एक काम करते हैं, सबको लोअर केस में कन्वर्ट कर देते हैं, to lower case, ठीक है, and we have a character will be char dot to lower case, perfect, ठीक है। तो मेरा पहला काम तो हो गया, लाइक दोनों को हमने लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया, तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, एटलीस्ट इतना हो गया। अब हमें क्या देखना है कि इस वर्ड में वो पर्टिकुलर कैरेक्टर कितनी बार आ रहा है, एंड आउटपुट जो है वो एक सिंगल वैल्यू है, बेसिकली सिंगल वैल्यू है। एंड मैंने कितनी बार कहा है, या अगर आपने मेरा JavaScript का कोर्स देखा होगा, या इवन इससे पहले जो दो वीडियोस थे उसमें से भी जो डे वन का हमारा वीडियो था, मैंने क्लियर एक चीज़ आपसे कहा है, whenever it comes to single digit या सिंगल वैल्यू, चाहे जैसा भी वैल्यू स्ट्रिंग हो या जो भी हो आपका नंबर हो, जब भी सिंगल वैल्यू की बात आती है ना, let's say sum of a number, average number है ना, एंड इवन यहाँ पे भी वो काउंट आ रहा है सिंगल जो भी आएगा, तो ऑलवेज वहाँ पे आप रिड्यूस मेथड यूज़ कर सकते हो, जो कि बेस्ट है करने के बहुत तरीके, लेकिन रिड्यूस मेथड का काम ही है कि एक सिंगल वैल्यू रिटर्न करना। लेकिन ये तो एक स्ट्रिंग है, अब मैं स्ट्रिंग में रिड्यूस मेथड तो यूज़ नहीं कर सकता। वंस अगेन अब मुझे स्ट्रिंग को एरे में पहले कन्वर्ट करना होगा, उसमें मैं रिड्यूस मेथड यूज़ करूँगा, उसमें मैं ये चेकआउट करूँगा कि मेरा जो करंट कैरेक्टर है क्या वो इस पर्टिकुलर कैरेक्टर से मैच कर रहा है या नहीं, एंड अगर वो मैच करता है तो मेरा जो एक्यूमुलेटर है उसको मैं इंक्रीमेंट कर दूँगा, एंड उसका जो टोटल काउंट आएगा उसको मैं रिटर्न कर दूँगा। तो वो बेसिकली मुझे मिल गया फिर, समझ रहे हो। And, uh, by the way guys, ये मैं एक दो बार, एक दो बार तो क्या बोलना, मैं एक बार प्रैक्टिस कर चुका था, बट जो भी मैंने आपको बताया कि आपको इस तरीके से सोचना होगा। Uh, let's do one thing, uh, total count will be, देखना कैसे। सबसे पहले तो ये जो भी आपका वर्ड है, राइट, उसको आप स्प्लिट कर दीजिए। एंड, uh, गाइस आप मुझे बताओ अगर आप स्पेस दोगे तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, क्योंकि वर्ड तो एक ही है, स्पेस देने की नीड नहीं है, बिल्कुल हम स्पेस नहीं देंगे। अब इससे क्या होगा, एम अलग, आई अलग, एस अलग, एक सेकेंड दिखाई देता हूँ, इसको हटाओ, यहाँ पे चलो, तो आप देख सकते हो एम आई। अब तो कितना ईजी हो गया ना गाइस, कितना ईजी हो गया, सब अलग अलग है, खाली मुझे चेक करना है क्या ये जो पर्टिकुलर करंट, मतलब अगर आप मैप भी चलाते हो जो भी, तो ये है या नहीं, लाइक इससे समझ रहे हो, लाइक बहुत ईजी अब कंपेयर करना है इनको। सो मैं ना चेनिंग मेथड यूज़ करूँ, जहाँ पे डायरेक्टली यहीं पर ही रिड्यूस मेथड यूज़ करूँगा। एक सेकेंड, रिड्यूस है ना, सो, uh, एक इनिशियल वैल्यू जीरो दे देता हूँ फिलहाल इसको। uh, यहाँ पे गाइस, uh, वी हैव एक्यूमुलेटर जिसमें, uh, जो भी जमा होता है, and then we have actual current character है ना, करंट का character. Alright, so what we can do is, uh, यहाँ पे हम चल देते हैं, जहाँ पे इफ़ अगर मेरा ये जो करंट कैरेक्टर है, if it is triple equal to ये जो भी कैरेक्टर है जो भी हमने पास की है उसके बराबर ये अगर होता है, then what we can do is accumulator को हम प्लस प्लस कर देंगे। एक्यूमुलेटर को हम क्या करें, इंक्रीमेंट कर रहे हैं, एंड एट द एंड में जो भी उसका टोटल आई मीन बना हमने उसको रिटर्न कर दी। एंड या हो गया। लाइक इतना ही करना था इसमें गाइस, फ्रैंकली स्पीकिंग। मैं इसको हटाता हूँ एंड चार आएगा आउटपुट मेरा, चार आ भी गया। अब जस्ट मुझे अनडिफाइंड आता है क्योंकि हमने रिटर्न नहीं की है, तो इसकी मुझे नीड नहीं है। What I can do is return, यार लगे तो आप डायरेक्टली उसको ही रिटर्न कर सकते थे, but it's fine. Return total count या एंड बूम गाइस, से मेरा काम हो गया। ये अपना काम यहाँ पे हो चुका है एंड इट्स अ फोर, जो मुझे चाहिए था मेरे को ये टोटल वैल्यू आ गई है। या दिस इज इट गाइस, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, मेरे पास कोई दूसरा नहीं है, मतलब हम इसको कर सकते थे और भी बहुत सारे तरीके से, लेकिन मैंने जानबूझ के reduce on the spot use की क्योंकि सिंगल वैल्यू है and whenever it's come, whenever it comes to a single value then it's better to go with reduce, है ना, जिसमें लाइक बहुत ईजी एक्यूमुलेटर में आपका चीज़ें जमा हो रही होती है एंड करंट कैरेक्टर तो वन बाय वन आपको मिल ही रहा है, लाइक पहले में एम आएगा, फिर में आई आएगा, फिर एस आएगा, फिर एस आएगा, जस्ट कंपेयर कर रहे हैं, जितनी बार वो मैच हो गया उतनी बार हम एक्यूमुलेटर को इंक्रीमेंट कर रहे हैं एंड फाइनल में हमने उसको रिटर्न कर दी, राइट। एंड बाय डिफॉल्ट उसकी वैल्यू हमने जीरो दे रखी थी। एंड अगर आपको रिड्यूस मेथड का नहीं आइडिया तो मैं कितनी बार बोल चुका हूँ कि मैप, फिल्टर एंड रिड्यूस, ये तीन ऐसे एक, अम, अ, मेथड है या फंक्शन भी आप कह लीजिए जो इंटरव्यू वाले पूछते ही पूछते हैं एंड ये आना ही चाहिए नो मैटर व्हाट। आप बिगिनर कह लो, एडवांस कह लो, इंटरमीडिएट कह लो, अपने आप को ये तीन आपको आना ही चाहिए। तो अब रिड्यूस का काम आ गया ना यहाँ पे, राइट। इफ, इफ और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट तो नॉर्मली था, है ना। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। और let me know in the comment section आपको ये, आई मीन आपको ये वीडियो कैसा लगा एंड मैंने जो ये तरीका यूज़ किया, अगर आपने इसके अलावा कोई दूसरा तरीका यूज़ किया है तो प्लीज़ वो जो आउटपुट है ना आपका आंसर कमेंट कर दीजिएगा, इससे बाकी की भी हेल्प हो जाएगी। अच्छा इस तरीके से भी इसको हम कर सकते हैं, है ना, मतलब अच्छा लगेगा यार, है ना। सो या दिस इज इट। सो गाइस आज इस वीडियो के लेते हैं। एंड हाँ मैं एक चीज़ बताना भूल गया, I have a Discord server का लिंक ऑल्सो, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं एंड वहाँ पे भी मैं पेस्ट करता हूँ ये क्वेश्चन, तो वहाँ पे भी आप अपने आंसर जो है पेस्ट कर सकते हो। वहाँ पे बहुत सारे फेलो डेवलपर्स हैं, आप उनसे भी चैट कर सकते हो। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। प्लीज़ ये JavaScript वाला जो कोर्स है उसको देखिए, बहुत मेहनत की थी मैंने, मैं चाहता हूँ आप उसको देखिए। एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.